ceramic tiles और vitrified tiles में क्या अंतर होता है, सबसे ज़्यादा पूछ पूछने वाला यही प्रश्न रहता है। आंसर कभी-कभी सही मिलता है, कभी-कभी आपको मिलता भी है लेकिन आप संतुष्ट नहीं होते उसके ऊपर, सिरामिक के ऊपर। तो मैं आपको bataunga, बहुत देखो दो या तीन प्रकार ही bataunga सिरामिक और डिफरेंट, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा कि वास्तव में फ़र्क सिरामिक और vitrified में होता क्या है। बहुत से यूट्यूबर का video आपने देखा होगा, उसमें मटेरियल में vitrified में वो मिलाते हैं, ये मिलाते हैं, वो इसमें ये मिलाते हैं, लेकिन आपको पता नहीं चलता क्योंकि उस मटेरियल को आपने कभी देखा ही नहीं, आपको कुछ समझ ही नहीं, तो उस मटेरियल से आपको कोई जो मेन डिफरेंट है जिन्होंने मैंने बोला और आप समझ गए, बस सबसे बड़ा अंतर यही आपको देखने को मिला। क्योंकि आपको हमेशा टाइल्स से काम पड़ता नहीं। अगर एक दुकानदार है एक शॉप पर, तो वहाँ पे उनको पता चलता है कि डबल डबल चार्ज में जो vitrified tiles आती है और सिरामिक में आते हैं वो डिफरेंट क्या है, उनको सबको पता रहता है। पर मैं आपको जो बताने वाला हूँ शॉर्टकट में बताने वाला हूँ कि सिरामिक और vitrified में क्या फर्क आता है। नमस्कार, मैं Hemraj menariya, मेरे YouTube channel में एक बार फिर आपका स्वागत है। जैसा लाल प्यार आपका मिल रहा है, पिछले video में मिला और मिलते आ रहा है, आशा करूंगा आगे भी इसी प्रकार का मिलता रहे। और video अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप का एक सब्सक्राइब हमारा हौसला बढ़ाता है। तो चलो बात करते हैं आज सिरामिक और vitrified के बारे में। मेरे सामने देखिए ये दो प्रकार की टाइल्स पड़ी हुई है, देख सकते हैं आप। ये ये सिरामिक बॉडी टाइल्स है और ये vitrified की टाइल्स हैं। तो आप देख सकते हैं ये। अब इसका पीछे का जो बैकग्राउंड bataunga मैं आपको, ये देख सकते हैं vitrified double charge vitrified tiles है, दो बाई दो इसकी साइज है। अब vitrified tiles कभी भी पानी को ऑब्जर्व नहीं करेगा, पानी को चूसेगा नहीं। सबसे बड़ा vitrified में यही फर्क है। तो आप इसमें डबल चार्ज में जैसे vitrified में क्या सिलिकॉन मिलाते हैं, क्या किस प्रकार का मटेरियल बना होता है, ये अगर मैं आपको bataunga तो भी आपको उतना समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपको बहुत शॉर्ट उदाहरण समझाने वाला हूँ। देख सकते हैं आप, ये जो पानी है देख सकते हैं आप, भरा का भरा पानी है। vitrified की सबसे यही ज़्यादा खासियत है कि इसमें पानी एब्जॉर्ब नहीं करती है टाइल्स, पानी चूसता नहीं है। और सिरामिक में क्या होता है कि पानी टाइल्स चूस लेती है। देख सकते हैं आप, ये पानी चूस की, ये सिरामिक सबसे बड़ा अंतर आपको समझना है। कोई पूछ ले आपको क्या अंतर है, तो सबसे पहला अंतर ये देख सकते हैं आप इस साइड में, ये पानी जैसा भरा है वैसा का वैसा भरा है, ये vitrified बॉडी है। और ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे देख सकते हैं पानी बिल्कुल टाइल्स ने चूस लिया है, पानी बिल्कुल है ही नहीं। आप और देख सकते हैं, अगर आप यूँ सकते हैं, आपने कम डाला तो आप इस प्रकार के देख सकते हैं, आप इस पे भी देख सकते हैं।
धीरे धीरे पानी टाइल्स एब्जॉर्ब कर जाती है पानी को। देख सकते हैं ये पानी भरा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये vitrified का सबसे बड़ा फर्क है। अब ceramic tiles दूसरा फर्क मैं बता रहा हूँ आपको, दूसरा फर्क याद रखिए, ceramic tiles जब भी लगती हैं दीवार पे लगती हैं। अब आपका एक क्वेश्चन रहेगा, सर दीवार पे लगती है तो दो बाई दो जो जो पोर्सलिन बॉडी आती है वो दीवार अपन फ्लोरिंग में लगाते हैं तो उसका क्या कारण है? जी हाँ बिल्कुल, प्रश्न आपके लिए लाजमी भी है, सवाल भी है। viट्रीफाइड रहता है वो फ्लोरिंग में लगता है और उसको अपन पानी में नहीं भिगोते हैं, जबकि ceramic tiles को जब भी आपने देखा होगा, आपके मकान में बना होगा या फिर आसपास पड़ोस में जब भी मकान का काम चल रहा होगा टाइल्स का, तो आपने देखा होगा पानी को या तो ड्रम हो या फिर कोई ऐसा बॉक्स बनाया हो या अपन कोई पानी बर्तन नुमा भरा हो, उसमें अपन टाइल्स को भिगोते हैं। वो क्यों भिगोते हैं? दो तीन चार घंटा अपन भिगो के रखते हैं, तो इसको भिगोते क्यों है? पहली बात तो ये है, ऐसे क्यों नहीं लगाते? ceramic tiles को पानी में भिगो के ही लगाना चाहिए, नहीं तो टाइल्स की जो स्ट्रेंथ रहती है वो कमजोर हो जाती है, वो मजबूत। जब तक आप भिगो के टाइल्स को नहीं लगाओगे वो टाइल्स दीवार से चिपकेगी नहीं उतनी मजबूती से और कभी भी वो टाइल्स खुल सकती है। जबकि vitrified को पानी में भिगोने की कोई आवश्यकता नहीं है, पत्थर नुमा या टाइल्स रहता है मजबूती में, जैसे सब अपन बोलते हैं ना vitrified सबसे मजबूत है, तो ये टाइल्स और सिरामिक ओनली दीवार पर लगती है। आप विशेष तौर से इस बात का ध्यान रखें, ceramic tiles कभी भी आप फ्लोरिंग में ना लगाएं। जैसे सिरामिक में अपन बोलते हैं तो सिरामिक सब में आता है, जब वॉल और फ्लोरिंग टाइल्स की बात आती है तो आप ceramic tiles हमेशा आपके एक जहन में रहना चाहिए कि सिरामिक जो टाइल्स रखती है, जैसे एक चौबीस बारह टाइल्स है मेरे सामने, इसमें अठारह बारह भी आती हैं, इसमें और भी छोटी साइज आती है लेकिन वो समय के साथ बंद हुई। लेकिन अभी जो अठारह बारह लगभग लगभग पूरे हिंदुस्तान में चल रही है, सबसे ज़्यादा बिकने वाली टाइल्स अठारह बारह और चौबीस बारह टाइल्स ये सिरामिक में आती है। इसको आप लेट बाथ में लगा सकते हो, उसमें वॉशरूम में लगा सकते हो। ये आप मकान बनाया हो तो मकान के एलिवेशन में लगती है, अठारह बारह एलिवेशन में वैसे अपडेट हुआ, बहुत से प्रकार की टाइल्स एलिवेशन में आ चुके हैं, प्लैंक्स आ चुके हैं, साइज के अलग अलग आ सकते हैं और बहुत से स्टोन को भी अपन लगा रहे हैं। लेकिन जो सबसे रनिंग चलता है वो अठारह बारह और चौबीस बारह लगता है। आप मकान बनाए, मकान के चार फीट तक आप दीवार पर टाइल्स लगा सकते हैं, या फिर रूम लगाया आपने, रूम के पीछे आप वॉलपेपर न लगा के इस टाइल्स को पूरा तक लगा सकते हैं। इसी लगती भी और मेरे वीडियो में मैंने एक वीडियो ऐसा डाल भी रखा है जहाँ पूरी पूरे मकान में टाइल्स लगी हो आप लगा सकते हो, आपके कलर का खर्चा वहाँ पे बच सकता है, बार बार सफाई का वहाँ पे ईजिली हो सकती है। तो आप समझ गए होंगे, मुझे आशा है कि vitrified tiles और ceramic tiles में क्या अंतर है। vitrified tiles ओनली फ्लोरिंग में लगती हैं, लेकिन समय के साथ अब ऐसे केमिकल निकले हैं जो vitrified tiles को भी दीवार पर लगाए जा रहे हैं। रोप एडेसिव, बहुत सी कंपनी के एडेसिव आते हैं, मैं रोप बेचता हूँ, हो सकता है आपके यहाँ कोई दूसरा एडेसिव हो, वो लगाकर टी जीरो वन टी, उसमें भी तीन प्रकार आते हैं, T zero one, T zero two, T zero three, अलग अलग ग्रेनाइट टाइल्स, यानी कि पत्थर पर पत्थर चिपकाने का अलग आता है, टाइल्स पर मार्बल लगाने के लिए अलग आता है, और दीवार पर टाइल्स लगाने के लिए और एलिवेशन में हाइट पर अगर आपको टाइल्स लगाना है उसके लिए भी अलग अलग केमिकल आता है। अगर आप कमेंट करोगे तो उसका वीडियो मैं ज़रूर बना दूंगा और आप तक शेयर करूंगा। ये वीडियो अच्छा लगा तो आप ज़रूर लाइक करना, और वीडियो में क्या अच्छा लगा आप कमेंट करके मुझे बताना ताकि मुझे अच्छा लगेगा, और क्या अच्छा नहीं लगा वो भी बताना, और आपको इसके और क्या जानकारी चाहिए वो भी आप बताना, तो मैं वीडियो बनाकर आपको तक शेयर करूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, और वीडियो में कुछ आपको नहीं समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर से मेरे से जानकारी ले सकते हैं। instagram facebook पर हमेशा मैं आपके लिए तत्पर रहूँगा, वहाँ से आपको मैं जानकारी दे पाऊँगा। पुनः मैं कह रहा हूँ, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।